हेलो बच्चों, आज हम class 6 to 8 की वर्कशीट नंबर 50 करेंगे, जिसकी डेट है हमारे पास 1 September 2020। ठीक है, इस वर्कशीट में आज हम क्या सीखेंगे? इस वर्कशीट में हम सीखेंगे फैक्टर्स, कि फैक्टर्स होते क्या हैं। आज मैं आपको इसमें वर्कशीट में फैक्टर्स बताऊंगी। देखो फैक्टर्स क्या होते हैं, कोई भी एक नंबर, अगर मैं आपको कोई भी रैंडमली एक नंबर दूं यहाँ पर 4, कि 4 के फैक्टर्स निकालो, तो आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको ये देखना है कि 4 किस किस की टेबल में आता है, वो ही मेरे 4 के फैक्टर्स होते हैं। तो अगर मैं आपसे पूछूं 4 किस किस की टेबल में आता है, तो आप कह सकते हो 1 की टेबल में आता है, 2 की टेबल में आता है और अपनी टेबल में आता है। इन्हीं तीन टेबल में तो 4 आता है। तो जो ये तीन निकाले आपने, ये हैं 4 के फैक्टर्स, कि 4 इन इनकी टेबल में आता है। ठीक है, तो इस वर्कशीट में आज हम वही करेंगे फैक्टर्स। तो चलो हम देखते हैं अपने क्वेश्चन। यहाँ पर हमारे को कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं, लिखा है मेरे पास यहाँ पर let's try to find factor of some more numbers. ठीक है, आपके पास ये नंबर्स दे रखे हैं कि हम फैक्टर्स कैसे निकालेंगे इनके, ये हमें बताने हैं। देखो मैंने तो अभी एग्जाम्पल में बहुत छोटा सा नंबर लिया था 4, तो आपने मुझे ईजिली, आपको भी पता है और मुझको भी पता है कि वो तीन ही टेबल में आता है, 1 2 और 4। लेकिन देखो यहाँ तो 42 है, तो अब यहाँ पर कैसे करें? तो इसको करने का एक बहुत आसान तरीका है, मैं इनको नीचे सॉल्व कर लूँ सारे पार्ट्स को। ठीक है, तो फर्स्ट है मेरे पास 42। आपको कुछ नहीं करना, देखो आपको 1 टू 10 तक की टेबल आती है, आती है ना, बस आप वो लिखते रहो। 1 की टेबल में सारे नंबर आते हैं, तो 1 इंटू 42, 1 इंटू 42 ही तो 42 होगा। ठीक है, 2 की टेबल में भी आता है क्योंकि इसके लास्ट में 2 लिखा हुआ है, तो 2 की टेबल में ही आता है 21 पे। आप डिवाइड करके देखना आपको मिल जाएगा 42 21 पे ही आता है। ठीक है, उसी तरीके से फिर मैंने इसको 3 से डिवाइड करके देखा तो 3 की टेबल में ही आता है 14 पे। ठीक है, फिर मैंने इसे 4 से भी डिवाइड किया, 4 की टेबल में नहीं आता, 5 से डिवाइड किया, 5 की टेबल में भी नहीं आता, 6 से डिवाइड किया, 6 की टेबल में आता है 6 7 जा 42। ठीक है, 7 से डिवाइड किया तो आता है, बिल्कुल आता है 7 6 जा, तो आप 6 7 जा लिखो या 7 6 जा लिखो, एक ही बात है। ठीक है, फिर मैंने इसको 8 से डिवाइड किया, 8 की में भी नहीं आता, 9 से किया 9 की में भी नहीं आता, और 10 से किया तो 10 की में भी नहीं आता। तो मैंने बस 10 तक ही मुझको डिवाइड करना है। और इसका भी शॉर्टकट तरीका है, अगर आपको 10 तक के डिविजिबिलिटी रूल आते हैं तो आपको वो डिवाइड करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, अब आपको फैक्टर्स कैसे लिखने हैं, ये वाले सारे नंबर्स लिख दो, 1 2 3 और 6। ठीक है, ये वाले नंबर्स भी आपको लिखने हैं, लेकिन ये नीचे से ऊपर लिखना, 7 14 21 और 42। तो ये है 42 के फैक्टर्स, इन सारी टेबलों में आता है 42।
ठीक है, तो चलिए अब अपना हम नेक्स्ट पार्ट देखते हैं। नेक्स्ट पार्ट है हमारे पास यहाँ पर सिक्सटी। तो चलो देखते हैं, यहाँ पर कर लेते हैं हम सेकेंड पार्ट भी। सिक्सटी है मेरे पास, तो पहले वही मैं यहाँ लिखती हूँ सिक्सटी किस किस की टेबल में आता है। सिर्फ वन से टेन तक की ही देखूंगी डिवाइड करके। तो वन की में आता है सिक्सटी पे, टू की में आता है थर्टी पे, ये सारे मैं डिवाइड कर करके देख लूँ तो मुझे पता है, ठीक है। और कुछ के मुझे डिविजिबिलिटी रूल्स आते हैं, ठीक है ना। थ्री की में आता है ट्वेंटी पे, फोर की में भी आता है, ये तो मैंने डिवाइड किया तो फिफ्टीन आ रहा था, फाइव के में भी आता है ये तो फाइव ट्वेल्व जा, और सिक्स की में भी आता है। अब ना ये सेवन की टेबल में आता, ना एट की टेबल में आता, ना नाइन की टेबल में आता, टेन की टेबल में लेकिन आता है ये। तो टेन सिक्स जा होता है ना, तो सिक्स टेन जा लिखो या टेन सिक्स जा, एक ही बात है। तो मैंने सारे नंबर्स लिख लिए। अब हम इसको लिखेंगे कैसे, देखो पहले आप ये सारे नंबर्स लिख दो। तो one comma two comma three comma four comma five comma six, ठीक है। अब इनको लिखो आप नीचे से ऊपर, तो ten comma twelve comma fifteen comma twenty comma thirty comma sixty. इसका मतलब सिक्सटी इन सारी टेबलों में आता है। ये सारे जो हैं वो सिक्सटी के क्या है, फैक्टर है, ठीक है। चलो थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड पार्ट है हमारे पास फिफ्टी फाइव। यहाँ करते हैं हम अपना थर्ड पार्ट फिफ्टी फाइव। तो देखें वन की टेबल में तो सारे नंबर आते हैं, वन इंटू फिफ्टी फाइव होगा। टू की टेबल में फिफ्टी फाइव नहीं आता क्योंकि इसके लास्ट में ऑड नंबर है फाइव। थ्री की टेबल में भी नहीं आता ये, फोर की टेबल में भी नहीं आता ये, फाइव की टेबल में आता है फाइव इंटू इलेवन, ठीक है ना। सिक्स की में भी नहीं आता, सेवन की में भी नहीं आता, एट की में भी नहीं आता, नाइन की में भी नहीं आता, टेन की में भी नहीं आता, किसी भी टेबल में नहीं आता। बस हमें टेन तक ही चेक करने हैं। अब हम क्या करते हैं, ये लिख लेते हैं जब किसी में भी नहीं आता। वन और फाइव हम पहले लिखेंगे और इलेवन और फिफ्टी फाइव हम बाद में लिखेंगे, ठीक है, ये नीचे से ऊपर। तो ये आ गए मेरे फिफ्टी फाइव के फैक्टर, ठीक है, है ना आसान तरीका, हमें पता चल पा रहा है कि किस किस की टेबल में आता है। ऐसे अगर आप रैंडमली लिखोगे, हाँ याद आ रहा है इस टेबल में भी आता है उस टेबल में भी आता है, तो कोई ना कोई फैक्टर छूट जाएगा आपका, ठीक है ना। चलिए अब हम नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है मेरे पास फोर्टी सेवन, तो यहाँ लिखते हैं हम अपना फोर्थ नंबर फोर्टी सेवन। देखो फोर्टी सेवन जो है ना मेरा प्राइम नंबर होता है, और प्राइम नंबर मेरे वो नंबर होते हैं जो सिर्फ अपनी टेबल में आते हैं या फिर वन की टेबल में आते हैं। तो इसके तो मुझे सीधा सीधा फैक्टर पता चलना है, ये वन और फोर्टी सेवन ही होगा, या तो ये अपनी टेबल में आ रहा होगा या वन की टेबल में आ रहा होगा। तो प्राइम नंबर मेरे वही नंबर होते हैं जो अपनी टेबल में या वन की टेबल में आते हैं, ठीक है। तो इसका और कोई फैक्टर है नहीं। एक लास्ट रह गया हमारा फिफ्थ वाला, वो भी कर लेते हैं हम। फिफ्थ है हमारा नाइन्टी एट। तो चलिए देखते हैं नाइन्टी एट के कैसे लिखेंगे हम। वन की टेबल में तो सारे ही नंबर आते हैं, तो वन इंटू नाइन्टी एट। ये टू की टेबल में भी आता है क्योंकि इसके लास्ट में इवन नंबर लग रहा है एट, तो टू की टेबल में ये फोर्टी नाइन पे आता है। मैंने डिवाइड करके देखा तो फोर्टी नाइन आ रहा था। उसके बाद ये थ्री की टेबल में भी नहीं आता, फोर की टेबल में भी नहीं आता, फाइव की टेबल में भी नहीं आता, सिक्स की में भी नहीं आता। हाँ सेवन की टेबल में ये ज़रूर आता है जब मैंने डिवाइड किया तो, तो सेवन की टेबल में ये फोर्टीन पे आता है।
उसके बाद मैंने इसे एट से डिवाइड किया, नहीं आता, नाइन से किया, नहीं आता, टेन से किया, नहीं आता, बस टेन तक ही करने थे ना। चलो अब लिखें वन टू और सेवन यहाँ लिखेंगे, ठीक है, और इसको क्या करेंगे, नीचे से ऊपर लिखेंगे ये वाली साइड, तो फोर्टीन, फोर्टी नाइन और नाइन्टी एट। तो इसका मतलब नाइन्टी एट के फैक्टर्स क्या क्या हुए, ये सारे नाइन्टी एट के फैक्टर है, इन इन टेबल में नाइन्टी एट आता है, ठीक है। तो ये थी आज की हमारी वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 50, ठीक है ना। इसकी जो नेक्स्ट वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर 51, वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि जब मैं नेक्स्ट वीडियो डालूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you.